लोगों का अर्टिंसन सबसे ज़्यादा लॉस पर जाता है, अगर किस इंसान को 100 रुपे मिलते हैं, उसमें से 70 रुपे वो खो दिता है, वो 70 रुपे खोने का गम मनाएगा ना कि 30 रुपे पाने की खुशी, क्योंकि वो सोचता है कि 70 रुपे उसके लिए ज्यादा महतुप और हमेशा आपका साथ पाने के लिए excited रहेगा, यह realize करवाना एक art form है, जिसका use experts करते हैं business में, sales में, यह आपको बहुत काम आने वाले है करियर में, relationship में, दोस्ती में, तो चलिए जानते हैं इस art form को, टिप number one, use complimentary effect, हर इंसान की जीवन में कोई न कोई ऐसी चीज होती है, जिसको वो miss करता है, जैसे for example, एक इंसान जो introvert है, वो सोचता है कि उसकी girlfriend या wife extrovert हो, ताकि introvert होने की वज़ा से जो चीज़े वो बोल नहीं पाता, उसके बिहाव पर उसकी बीवी बोले, 1950s में sociologist Robert Francis ने कहा था, कि हम उनसे attract होते हैं, जिनमें वो qualities होते हैं, जो हमारे अं कोई न कोई ऐसी चीज होती है, जिसको वो miss करता है, हर इंसान किसी न किसी चीज के बारे में सोचता है कि कास मेरे पास ये होता, और अगर आप उसे provide करने लग जाते हो, तो वो इंसान आप पर depend हो जाएगा, और जिस वज़े से वो इंसान हमेशा आपको miss करेगा, total 5 तरह क नीड्स होते हैं इंसान के, नमर वान, psychological survival needs, air, water, food, sex, नमर टू, safety and security needs, एक इंसान डेंजर से दूर रहना चाहता है, protected feel करना चाहता है, नमर थ्री, need for belongingness, social acceptance, social interaction, social affiliation, नमर फोर, need for self-esteem, self-worth, competence, skills, appreciation, recognition, respect, नमर फाइफ, need for self-actualization, physical and emotional, इन सब का मतलब समझाऊंगा, तो बहु बहुत टाइम लग जाएगा, लेकिन यह समझलो कि यह सारे needs हैं एक इनसान के, इतने सारे needs हैं एक इनसान के, कोई न कोई चीज वो miss कर रहा होगा अपने जीवन में, और उस चीज को पाने के लिए वो इनसान हर कोसिस कर रहा होगा, अगर आप उससे पूरा कर देते हो, त कोई इनसान आपको हमेशा याद करेगा, आप उसके लिए एकदम जरूरी हो जाओगे, आपको वो हमेशा miss करता रहेगा, अब पता कैसे चले उसकी जरूरत क्या है, ये चीज उससे बात करने पर ही पता चलेगा, चालाकी से बात करके पता करो, साइकोलजी कहती है कि जब किसी चीज को कोई इनसान रिपीट मोड में सुनता है, तो उस पे सबकॉंसिसली बिलीव करने लगता है, इसका इस्तमाल बहुत से सेल्स एक्सपर्ट और एडवर्टाइजमेंट करने वाले करते हैं, आप एडवर्टाइजमेंट में एक ही किया जाता है, आप सबकॉंसिसली बिलीव करने लगते हो कि डॉक्टर्स का सुझाया नम्मर वन ब्रैंड यही है, सिमिलरली आप किसी इनसान से बातचीत करते हो, आप उसे ये बताते हो कि आप कितने ज़्यादा स्पिसल हो, आपकी कितनी ज़्यादा वैल्यू है, ये ची कितने ज़्यादा खास हो, आपके अंदर क्या क्या क्वालिटीज हैं, सामने वाले को सबकॉंसिसली ये चीज़े बिलीव होने लगेगी कि आप कितने ज़्यादा स्पिसल हो, बातों बातों में ही उस इनसान के दिमाग में घुसा दो, कि आप कितने बहतर इनसान हो, आप क इतने जादा स्मार्ट इंसान हो 80% आपकी बातों में सचाई होनी चाहिए and 20% आप फेक भी सकते हो सामने वाले को लगना चाहिए कैसे भी कि आप कितने परफेक्ट इंसान हो आपके जैसा दूसरा कोई है ही नहीं ये तुरंत नहीं होगा इसमें टाइम लगेगा अगर आप म बताते रहोगे कि आप कितने जादा वैलिवेबल हो आप उसे बताते रहोगे कि आप में क्या-क्या खासियत है तो सामने वाले को लगेगा धिरे-धिरे कि हां बंदे में दम है और जिस वज़े से कहीं ने कहीं वो इंसान आपको खोने से डरेगा और definitely अगर आप उसके आस वैलिव तब तक नहीं समझते हैं जब तक वो इंसान हमारे पास होता है पेट अगर भरा हुआ है तो लजीज से लजीज खाना खाने का मन नहीं करता भूखा इंसान कुछ भी खा लेता है वैसे ही जब तक सामने वाले को आप वैलिव देते रहोगे उसके पास रहोगे उस आपने अक्सर सुना होगा कि लड़कियों को बहुत ज़दा भाव मिलता है इसलिए वो बहुत ज़दा भाव खाती हैं। अलग होगा ना ये भाव नहीं खाएगा। दोस्ती हर जगा काम आएंगी। आपको वीडियो पसंद आई है। पसंद आई है तो फटाक सिक लाइट करें। करियर, रिलेशन्शिप और परस्नालिटी डवलपमेंट के काउंसलिंग के लिए आप नीचे दियेगे नमर पर कॉंटक करें। करें। करें।